नमस्कार, मैं हूँ राम किंकर सिंह, MCD KI RAM KAHANI को लेकर के हाजिर हूँ। दो दो बार दिल्ली के मेयर का मामला सुप्रीम कोर्ट में चला गया, बावजूद इसके कुछ हल मिलता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। अब देखना यह है, लेकिन जो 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 स्थिति है कोर्ट की वो आपको साफ तौर पर देखनी पड़ेगी। 6 फरवरी को जब तीसरी बैठक स्थगित होती है तो सीधे तौर पर आम आदमी पार्टी की मेयर की उम्मीदवार कोर्ट में चली जाती हैं और साफ तौर पर यह कहा जाता है कि पीठासीन अधिकारी को हटाया जाना चाहिए, वह ठीक तरह से काम नहीं कर रही हैं। दूसरा, जो ओल्ड एल्डरमैन हैं उनको वोटिंग का अधिकार नहीं है। हालाँकि इस बाबत जो बहस है वो तेरह फरवरी को होनी तय है। अब देखना यह है कि इस पूरे मसले में क्या कुछ निकल कर आता है। दूसरी तरफ अगर आप चलिए तो जो 6 फरवरी को तीसरी बैठक थी, तीसरी बैठक से ठीक पहले यानी 3 फरवरी को इस बाबत कोर्ट की सुनवाई थी और जिस दिन सुनवाई थी उसी दिन इस जो याचिका है उसे आम आदमी पार्टी की तरफ से विड्रॉ कर लिया गया। तो ऐसे में दो दो बार का कोइंसिडेंस या इत, ये इत्तेफाक है या यह कुछ सोच समझ कर लिया गया फैसला है, ये आपको खुद सोचना है, इसका जवाब आपको खुद तलाशना है। लेकिन इतना जरूर है, क्या महज एक इत्तेफाक इस तरह से इतना ज्यादा इत्तेफाक भी इतना इत्तेफाकन होता है? यानी कि ठीक तौर पर सुनवाई होना और सुनवाई से ठीक पहले अगली बैठक की तारीख तय हो जाना। अब देखना यह है कि क्या इस बार भी, चौथी बार भी दिल्ली को उसका मेयर मिल पाता है या नहीं। लेकिन इतना जरूर है, सुप्रीम कोर्ट में मामले जाने के बाद दो अलग-अलग राय है। एक वर्ग है जिसका यह मानना है कि अब जो एमसीडी में अक्सर हुआ करता था वो अब नहीं होगा, वह खत्म हो जाएगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट कुछ ऐसा दिशा देगा जिसे फॉलो करना जरूरी होगा। और कुछ ही मानता है कि कोई हल नहीं निकलना है, यह मामला और ज्यादा लिंगर ऑन होगा, यानी और ज्यादा इस पूरे मामले में देरी होगी। लिहाजा अब जो दिल्ली के मेयर का ये हाल तब तक रहेगा जब तक कि 1 अप्रैल से मेयर का नया कार्यकाल या नई चुनाव की तारीख या दिल्ली नगर निगम का नया सत्र शुरू नहीं हो जाता। तो यही वो चीजें हैं जिसकी वजह से यह सारी चीजें साफ तौर पर निकलकर सामने आ रही हैं। तो ये साफ तौर पर दिखाता है कि दो दिल्ली के मेयर का चुनाव है वो अपने आप में किस तरह से इसका पेंच लगातार फंसता जा रहा है। और खास बात यही है कि सुप्रीम कोर्ट में जब पहली बार सुनवाई के लिए याचिका लगाई गई थी और विड्रा हुई थी, उसी वक्त सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि अगर इस मामले में आपको लगता है कि कोई नियम कानून ठीक से फॉलो नहीं हो रहा है तो आप दोबारा आइए। शायद यही वजह है कि शैली ओबराय याचिका के साथ दोबारा से सुप्रीम कोर्ट का रुख करती हैं और साफ तौर पर सुप्रीम कोर्ट इस बाबत जो है सबको नोटिस करता है, चाहे वो दिल्ली के एलजी हों, खुद कमिश्नर हों और चाहे खुद पीठासीन अधिकारी। यानी साफ है कि अब क्या ये रास्ता सुप्रीम कोर्ट से ही निकल कर जाता है दिल्ली के मेयर का, और अब तक जो होता रहा है वो अब नहीं होगा, यह माना जा रहा है। तो साफ तौर पर बने रहेगा हमारे साथ, फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।